तो दोस्तों, आज हम ग्वार फली की सब्जी बनाएंगे। तो सबसे पहले इसके जो दोनों तरफ से टिप्स हैं ना, वो हम कट कर लेंगे। तो इनको काट लिया है मैंने। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है काट के, तीन से चार हरी मिर्चें, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस कर लिया है। और ये मसाले का डब्बा है, इसमें डेली में काम आने वाले सारे मसाले हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे और दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। तो ऑयल को गर्म होने देते हैं और जैसे ही तेल गर्म होगा हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच सरसों के दाने डाल देंगे। और ये एक पिंच हींग मैंने डाल दिया है। हींग डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये डाइजेशन में हेल्प करता है। यहाँ पर कटा हुआ प्याज मैंने डाला है और इसको हम भून लेंगे। और जैसे ही ये प्याज भुनकर तैयार होगा हम इसमें अदरक और लहसुन जो हमने कस कर लिए हैं उनको डाल देंगे। तो प्याज थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो गया है तो यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन डाल दिया है। और अब साथ में ही प्याज, अदरक, लहसुन सारी चीज़ें हम मिलाकर भून लेंगे। और ये हरी मिर्चें भी यहाँ पर डालकर इनको भी हम इनके साथ में ही भून लेंगे। तो इनको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने देते हैं। इसको होने में लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं क्योंकि फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। तो दोस्तों, ये जो प्याज है ये लगभग गोल्डन ब्राउन हो गया है। और अब हम क्या करेंगे, इसमें हल्दी डाल देंगे। तो आधा चम्मच हल्दी प्लस एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर मैंने डाल दिया है। दोस्तों, मसाले डालते हुए आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम एकदम लो पर हो और बस एक मिनट के लिए हम इनको भूनेंगे। और इसके बाद हम ये जो बीन्स हमने काट कर रखी हैं इसमें डाल देंगे। इनको मिला लेंगे अच्छे से ताकि जो मसाले हमने डाले हैं वो अच्छे से कोट हो जाए। तो बिल्कुल इस तरह से। और जैसे ही ये मैंने मिक्स किया, ऊपर से थोड़ा सा नमक, लगभग डेढ़ छोटा चम्मच नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। और ये एक चम्मच अमचूर पाउडर मैंने डाला है क्योंकि यहाँ पर हम टमाटर का भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो ये देखिए, इनको मिला लेंगे अच्छे से। दोस्तों, ये जो सब्जी है ये उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है जो वेट लॉस का प्लान कर रहे हैं, जिनका कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई रहता है। तो ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करती है। और वैसे भी सारी हरी सब्जियां हमें डेली रूटीन में खानी चाहिए, बहुत ही हेल्दी होती हैं। इसमें विटामिन सी भी बहुत होता है। तो इसको हम ऐसे चलाते हुए पका लेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन हम लगाएंगे। तो यहाँ पर ढक्कन लगा दिया है मैंने और इसको 10 मिनट के लिए हमें पकाना है। बीच में एक या दो बार आप चाहें तो इसको चला सकते हैं। फ्लेम एकदम लो पर रखें, एकदम लो फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे ताकि जो इसके न्यूट्रिएंट्स हैं वो सारे अलाइव रहें और एकदम बढ़िया से मज़ेदार टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो। तो ये एक चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच गरम मसाला मैंने डाल दिया है। सब्जी हमारी जो है बनकर तैयार हो गई है।
तो दोस्तों एकदम लो फ्लेम पर इस सब्जी को बनने में एग्जैक्ट 12 मिनट लगे हैं। एकदम धीमी धीमी आंच में ये पककर तैयार हुई है। इसमें हमने पानी नहीं डाला है, खुद के मॉइस्चर में ही ये सब्जी जो है पककर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।